स्कूल के प्यारे बच्चों में देवेंद शर्मा मेंबर सिलेबस कमेटी सी बी एस सी स्टेनोग्राफी अब एक नया वीडियो लेकर आपके सामने आपका वेलकम करता हूँ अपनी न्यू कोर्स की बुक का चैप्टर सेवन निकालिये चैप्टर सेवन पॉइंट नॉमबर सेवन्टीन पर लिखा हुआ है डिप्थॉंग्स आज हम डिप्थॉंग्स के बारे में पढ़ेंगे डिप्थॉंग्स का मतलब क्या है एक कॉंसोनेंट के उपर दो वावल जैसे हमने बोला माई तो इसमें दो वावल के आ गए आ और ए अगर हम आ और ए लिखेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा पढ़ने में भी कन्विनिंट नहीं होगा तो हमने फर्स प्रेस पर ये साइन लगाया इसको इसकी साउंड होगी आ इ ये फर्स प्रेस पर है हमने बोला माई ये मा यानि एम लिखा और मा के बाद आई माई हो गया इसी तरह से अपनी भुक के वर्ड देखिए पहला वर्ड है पाई, पाइप, टाई, टाईप, डाई, बाई, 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 बी, वाई, और बी, यू, वाई इसको याद करने का एक तरीका और बता रहा हूँ आप इस i की sound को you insert it on each and every consonant जैसे मैंने कुछ यहाँ लिखा पाई, बाई, टाई, डाई, चाई, जाई इसी तरह हर consonant पे लगा दीजिए फाई, वाई, थाई, दाई, एट्सेटरा हो सकता है यह कोई word न हो लेकिन ऐसा लिखेंगे तो आप हर word को लिख सकेंगे अब दूसरा देखिए बी पॉइंट अगर आपने यह sign first place यह first place का indication दे रहा हूँ पर लगाया तो इसके अंदर दो vowel की sound आएगी ओ और ए जैसे ओए, ओए, बोई, बोई, बाके बाद ओए अपने भुक के word देखिए पॉइंट बी में बोई, जोई, एंजोई, टोई, बोई, बोईल, बोईलर, एनोई, कोईल, टोईल, कोईल, एलोई इसी तरह जैसे मैंने पहले बताया हर कॉंसोनेंट पर लगाईए पॉइ, बोई, टोई, डोई, चोई, जोई, एटसेटरा अब इसके बाद पॉइंट सी देखिए इसको ध्यान दीजिए ये थर्ड प्लेस पर लगेगा इस डिप्थॉंग में सेकंड प्लेस पर कोई साइन नहीं है अगर थर्ड प्लेस पर इस साइन को लगाएंगे इसका रिवर्स तो इसमें तो और की साउंड आएगी आ और यू, हाउ, जैसे आउट इसकी अपने बुके वर्ड देखिए जैसे काउ, आउट, लाउट, माउट, राउ, राउ, रो, डव, रो भी है और राउ भी है काउच, आउट ले, लाउच, काउटी और जैसा मैंने पहले बताया हर कॉंसोनेंट पर इंसर्ट कीजिए बाउ, पाउ, बाउ, टाउ, डाउ, चाउ, एटसेटरा इसके बाद पॉइंट डी दिखिए पॉइंट डी में अगर यू को रिवर्स करके ऐसे लगाएंगे थर्ट प्लेस पर तो ये यू की साउंड देता है जैसे ड्यू, टी ड्यू में यहाँ है ये बीफोर तर नेट्स टोक आगया ड्यू, टी इसको हर कॉंसरेंट पर लगाएंगे ट्यू, ब्यू, ट्यू, ड्यू, ट्यू, ज्यू और इसको समझाने के लिए याद रखिए, नोट कीजिए मेरा पहला वीडियो पार्ट सेवन पार्ट सेवन में मैंने इसको और डेटेल में बताया है जो इससे ज़्यादा अठी तरह पढ़ना चाहे वो मेरे इस पार्ट सेवन वीडियो को भी देख सकता है इसके बाद नेक्स पेज पर आईए फिर लिखा हुआ है शौट फॉर्म्स अगर आपने ये छोटा सा साइन लगाया ये आई को रिपेजेंट करेगा ये हाउ वाई बियोंड यू विद वेन वट यू वट वोड मी ओइंग ओइंग डार्क है और बाकी सब लाइट है इसके बाद आपको एक्सरसाइज हैं आपके पास सेवनटीन और एटीन इन दोनों की आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी हैं उसके बाद नेक्स पेज निकालिए ट्वेंटी सेक्स पॉइंट नमबर एटीन अब इस पॉइंट में बताया गया है कि ये जो डिप्ताउंग आपने सीखे हैं इनको आप जॉइन भी कर सकते हो जैसे मैंने बोला आई टम आई पहले आया इसमें जॉइन हो गया टाइम लेकिन राइट साइड में जब आएगा तो जॉइन नहीं करेंगे ऐसे जॉइन करने का यूज नहीं है विदाउट लिफ्टिंग दपन करना है तो स्टाइटिंग में जॉइन हो जाएगा आई टम टाइम राइट साइड में नहीं होगा ओयल जॉइन होगा लॉय राइट साइड में नहीं होगा और आउट और बाउट तो ये राइट साइड में फस्ट प्लेस वाले आपके लेट साइड में जॉइन होंगे और थर्ड प्लेस वाले आपके राइट साइड में जॉइन होंगे अब इसके बाद बताया है जैसे ड्यू तो ड्यू के बाद यू ये राइट में जुड़ गया ये पहले नहीं आता ये बुक में नहीं बताया गया है व्यू ये राइट साइड में आया पहले नहीं आएगा यू जिव पहले नहीं आएगा जैसे हमने बोला यूत अब यूत ऐसे नहीं होगा आपको पूरा लिखना होगा जैसे यूनिटी पूरा या लिखना होगा यूरिया आपको पूरा लिखना होगा यह अगर स्ट उसमें मैंने इसको डिटेल में बताया है, अब इस पॉइंट 18 का जो ए पार्ट है, इसमें एक वर्ड लिखा है, डिनाई, और ऐसे लिखा है, देखिए, डा, ए, ना, आई तो उपस प्लेस पे लगता है, ये सही नहीं है, ये उन्होंने फैसिलिटी के हिसाब से इसको लिख लिखिए, लेकिन हमने बताया कि ये गलत है, और फिर अगले पॉइंट में बताया है, बी में, कॉन्ट्रेक्टिट, कॉन्ट्रेक्टिट का मतलब छोटा हो जाना, जैसे हमने लिखा नाओ, ना के बाद आओ, लेकिन ये इसी में समाहित हो गया, मिक्स हो गया, ये वाली आ पॉइंट नंबर डी में बताया है, कि ये जो यू है, ये फैसलिटी के साब से कभी लेफ्ट और राइट में जुड़ो जाता है, जैसे कैन यू, गिव यू, विद यू, वेन यू, वट यू, वोड यू, आर यू, और फिर बताया है ट्राइफॉन, ट्राइफॉन में क् लिखा, इंग और अंग, इसको हम इंग में भी यूज़ करते हैं, अंग में भी यूज़ करते हैं, इस अवालिया डार करके, अब हमने बोला बाइंग, तो बाइंग के बाद जो य है, उसके लिए ये इन्होंने एक साइन लगाया है, टिक, लेकिन इसकी जरूद नहीं है इंग अपने आप में पूरा है, तो बाइंग, डाइंग, इसमें आई के बाद एक को टिक की जरूद नहीं है, जैसे लाइंग, इस टिक की, लेकिन मैंने बोला वाया, वाया के अंदर ये लगेगा, वाई, आई, आग, तो इसको आप इस तरह से लिखेंगे, तो जो चाहे लिख सकते हैं, इस चैप्टर का भी मैं आपको टेस्ट पेपर भिजवा रहा हूँ, इसकी अच्छे से पैक्टिस करिए, और आपने जो कोई क्वेस्टन हो, अपने टीचर से पूछिए, और उसका क्लैरिफिकेशन लिजिए, इस चैप्टर में इतना ही, आपने मेरे आपने में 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 आपन